तो आप सभी का स्वागत है आज हम बात करने वाले अरिफाइन 15MG टैबलीट के बारे में अरिफाइन 15MG टैबलीट का निर्मान आइकोन फार्मा द्वारा किया जाता है इसमें आरिफाइन 15MG टैबलीट के यूजेस साइड फेक्ट और सब कुछ सबसे पहले जानती है अरिफाइन 15MG टैबलीट के यूजेस के बारे में अरिफाइन 15MG टैबलीट का इस्तमाल मोनिया और स्क्रिजू फेनिया की इलाज में किया जाता है सबसे पहले जानती टीटमेट अप मोनिया के बारे में मोनिया का आर्थ होता है बहत उत्ते जित होना या मूड का बहुत आच्छा होना और इपाइन पंदराएमजी टैबलेट आपके मूड को शांत रखने और तांतरीकायो को आराम देने में मदद करता है ये मूड को स्तीर करता है और मोनिया के लक्षन को दोबारा होने से रोकता है और इपाइन टैबलेट लेने से ये सुनिशित होगा कि आपके सामाजिक जीवन बहितर रहे और आपकी दैनिगत वीडियो को अधिक आसानी से पूरा कर सके आप जानती टीटमेंट आप स्क्रिजो फेनिया के बारे में स्क्रिजो फेनिया एक मांसिक विकार है जिसमें व्यक्ति की सोचने की शमता भावनाओ व्यावार में असा माननेता आ जाती है अरिफाइन टैबलेट मस्तिसमी केमिकल के असुन तलोन को ठीक करने में मदद करता है जो ऐसे बदलाव के लिए जिम्मेदारे ये विच्चार व्यावार में सुधार करता है और जीवन की गुन्नोता को बढ़ाता है अब जानती अरिफाइन टैबलेट के साइड इफेक के वारे में इस दवासे होने वाले ज्यादातर साइड इफेक में डॉक्टर की सला लेनी की ज़रूरत नहीं पड़ती और नहीं मित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक अपने आप समाप्त हो जाते है अगर सा इसे नहीं चबाए नहीं कुछ लिए और नहीं तोड़े अरिफाइन पन्राइमजी टैबलेट को खाने के साथ या भूके पेट भी लेज सकते हैं लेकिन बहतर यहीं होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए क्योंकि इसे अप आपकी दवाई लेना नहीं भ करते हैं आप जानती इसे उज़ करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में आपको साइकोटिक लक्षनों मेनियल एपिसोड में रहाद देने के लिए अरिफाइन टैबलेट लेने के सलाह दी गई है विचारों और मूर्प और पूरा असर देखने में 400 से सब्ता का समय लग सकता है डॉक्टर ने जैसे लेने के लिए कहा है वैसे लेते रहे अगर आपके सोने में परिशानी हो रहे ताक तो आपके डॉक्टर को सुबह लेने की सलाह दे सकते है अगर आपके बलड में शुगर कैलिस्ट्रॉल बढ़ सकता है पुष्टिक खाए नियमित रूप से व्यायम करे और नेमीत रूप से अपमें ब्लेड शुगर और केलिस्ट्रोल के स्तर पर नजर रखे अरिपाइन पंद्रायम जी टैबलेट के सेवन से चक्कर आना या नीम आ सकती है जब तक आप ये नहीं जानती कि ये दव आपको कैसा अस्तर करता है तब तक ड्रायू न करे ना ही मानसी के कागरतावाला कोई काम करे अरिपाइन पंद्रायम जी टैबलेट लेती समय श्राप का सेवन न करे क्योंकि इससे आपको बहुत ज्यादा ड्राइजिनेस हो सकती अगर आपको अचानक मुड में बदलावात आया अत्सामानी गतिविदी के विचार आने लगती ही तो अपने डॉक्टर को बताईए जानकार आपको कईसी लगी दोस्तो अच्छी लगी हो तो लिएक और चानल को सब्सक्राइब करना न भूले अन तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो जय हिन दोस्तो